हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी का जो भी ExitExam होने वाला है, उस ExitExam में आने वाले सभी आठों सब्जेक्ट का कंप्लीट हम चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज अपने GDC CLASSES APP पे कोर्स भी चला रहे हैं, उसकी बुक्स भी आपको मिल जाएगी और भी ढेरों इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि अलग-अलग फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपके ExitExam में भी आ सकते हैं, उनका इंपॉर्टेंट ये मिशन ExitExam करके सीरीज भी चला रहे हैं। इस वीडियो पे जाओगे, इस चैनल पे जाओगे या इसके डिस्क्रिप्शन में चले जाना, मैंने प्लेलिस्ट डाल दी है, या प्लेलिस्ट सेक्शन में इन सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। ये सारे टॉपिक अगर आप देख करके जाओगे तो इन सभी टॉपिक से एक एक क्वेश्चन फंसना तय है। उसी कड़ी में आज का जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो क्या है कि भैया condition required in capsule formulation. जी हाँ, जब हम capsule बनाते हैं, जब हम soft gelatin capsule, hard gelatin capsule बनाते हैं तो उस दौरान मॉइस्चर कंटेंट कितना होना चाहिए, टेम्परेचर कितना होना चाहिए, ह्यूमिडिटी कितनी होनी चाहिए, इन सभी पैरामीटर से रिलेटेड क्वेश्चन आपके बनते बनते हैं, चाहे वो जितने भी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात कर लो वहां से बनेगा। और ये सुटिक्स का पार्ट है, सुटिक्स भी आपका ExitExam में आ रहा है, तो भैया इस टॉपिक से ExitExam में भी एक से दो क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना है। तो इन्हीं सभी कंडीशन के रिगार्डिंग ये आपका छोटा सा वीडियो होने वाला है, इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि ये टॉपिक और इसके क्वेश्चन करा सके और ExitExam से रिलेटेड जो हेल्पफुल चीज है उसकी भी बात हम यहां तक करेंगे, इस वीडियो में करने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं भैया, अगर हम बात करते हैं कि जब हम capsule को बनाते हैं, capsule का फॉर्मुलेशन करते हैं तो अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक से क्वेश्चन आते हैं, अलग-अलग कंडीशन से क्वेश्चन आते हैं। जैसे अगर capsule की बात किया जाए तो वहां पे स्टोरेज कंडीशन कितना होना चाहिए, कितने टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं capsule को, उससे क्वेश्चन बनता है। प्रोसेसिंग एरिया का टेम्परेचर कितना होना चाहिए capsule को बनाने में, ह्यूमिडिटी, जब हम एम्प्टी जिलेटिन capsule को हैंडल करते हैं उस दौरान ह्यूमिडिटी कितनी होनी चाहिए, वहां से बनता है। ब्लूम स्ट्रेंथ कितना होना चाहिए ये पूछा जाता है, और विस्कोसिटी, ये दोनों तो बराबर पूछा जाता है, और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है मॉइस्चर कंटेंट, तो इसी को समझाएंगे। चलो एक एक करके बात करते हैं कि अगर हम स्टोरेज कंडीशन की बात कर लें capsule फॉर्मुलेशन दौरान तो 100 डिग्री फारेनहाइट या इसे हम 35 डिग्री सेल्सियस बोल सकते हैं, स्टोरेज कंडीशन आपका होता है जब हम capsule बनाते हैं। फिर प्रोसेसिंग जो एरिया है उसका टेम्परेचर की बात कर लें तो 22 डिग्री सेल्सियस उसका टेम्परेचर होना चाहिए, इसको याद कर लेना। ह्यूमिडिटी से क्वेश्चन बहुत पूछता है, ऑपरेटिंग एरिया में जहां भी आप एम्प्टी जिलेटिन capsule को हैंडल करते हो तो वहां पे अगर हम बात करते हैं तो ह्यूमिडिटी आपकी 35 से 45% होनी चाहिए उस एरिया में, ठीक है। उसके बाद ब्लूम स्ट्रेंथ से क्वेश्चन पूछेगा तो 150 से 250 ग्राम, इसको याद कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लूम स्ट्रेंथ से क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है। फिर उसके बाद अगर पूछा जाएगा जिलेटिन की विस्कोसिटी कितनी होनी चाहिए तो विस्कोसिटी आपकी 25 से 45 मिली पॉइज, यहां से भी बहुत क्वेश्चन बनता है, तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये दोनों पैरामीटर और इधर टेम्परेचर वाला और ये ह्यूमिडिटी से भी पूछता है, हालांकि सभी इंपॉर्टेंट है, एक टेबल में हमने सारा चीज दिखा दिया है। मॉइस्चर कंटेंट पूछता है तो हार्ड जिलेटिन capsule का याद कर लेना 12 से 16% मॉइस्चर कंटेंट होता है। वहीं पे सॉफ्ट जिलेटिन capsule की मॉइस्चर कंटेंट की बात कर लें तो 6 से 10 परसेंट होगा। तो इतने स्पेसिफिकेशन से और इतने कैरेक्टरिस्टिक से क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे और इस पूरे टेबल से दो से तीन क्वेश्चन तैयार हो सकते हैं, बन सकते हैं। इसको देख करके जाना, अच्छे से करके जाना, ताकि कोई भी डाउट न रहने पाए, चाहे वो आपके स्टोरेज कंडीशन से पूछे या प्रोसेसिंग एरिया टेम्परेचर से पूछे। ह्यूमिडिटी पूछेगा तो 35 से 45 लगा दोगे, ब्लूम स्ट्रेंथ पूछेगा तो 150 से 250 ग्राम लगा दोगे, विस्कोसिटी की बात आएगी तो 25 से 45 मिली पॉइज और हार्ड जिलेटिन CAPSULE 12 से 16 परसेंट, वहीं पे सॉफ्ट जिलेटिन CAPSULE की बात कर लें तो 6 से 10 परसेंट यहाँ पे इसका मॉइस्चर कंटेंट होना ही होना चाहिए। अब सर ये तो हमने टेबल पढ़ लिया, इस टेबल का स्क्रीनशॉट भी ले लेना। यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनेंगे, चलो कुछ क्वेश्चन भी हम यहाँ पे दिखा दें। अगर हम बात करते हैं, जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, the approximate moisture content of the hard gelatin capsule in normal condition. चलो भैया नॉर्मल कंडीशन में आपका जो हार्ड जिलेटिन CAPSULE होता है ना, हार्ड जिलेटिन CAPSULE का मॉइस्चर कंटेंट कितना होगा, तीन से छह परसेंट होगा क्या, बारह से सोलह होगा, बीस से पच्चीस या सात से दस। तो अभी तो हमने बताया कि सर 12 से 16 परसेंट आपके हार्ड जिलेटिन का मॉइस्चर कंटेंट होगा और 6 से 10 की बात किया जाए तो सॉफ्ट जिलेटिन का मॉइस्चर कंटेंट होगा। तो क्या हम ऑप्शन नंबर इसमें बी लगा सकते हैं क्या? हाँ जी सर, ऑप्शन नंबर बी 12 से 16 परसेंट। यही तो हमने देखा था कि भैया आपकी मॉइस्चर कंटेंट की जब बात आएगी तो हार्ड के लिए 12 से 16 परसेंट आ जाएगा और सॉफ्ट के लिए आपका 6 से 10 परसेंट एरिया आ जाएगा। और बाकी यहाँ से भी इन पैरामीटर से भी क्वेश्चन पूछेगा। जैसे और एक और क्वेश्चन इस ढंग से बन सकता है कि द ह्यूमिडिटी, जी हाँ, अब यहाँ पे क्या बोला गया, ह्यूमिडिटी परसेंटेज पूछा inside the operating area for capsule preparation. Capsule को बनाते वक्त भैया ऑपरेटिंग एरिया में कितनी ह्यूमिडिटी होनी चाहिए, कितनी आपकी ह्यूमिडिटी आर्द्रता होनी चाहिए भैया, 10 से 20 परसेंट। अभी अभी टेबल में आपने देखा है 20 से 30 परसेंट, तीस से 45 या 45 से 60 परसेंट। तो आपने जो टेबल में देखा होगा तो वही तो होगा। सर ह्यूमिडिटी जो प्रोसेसिंग एरिया टेम्परेचर है उसकी ह्यूमिडिटी की अगर बात कर लेना तो सिंपली आपका 30 से 45 परसेंट ह्यूमिडिटी होनी चाहिए जब आप CAPSULE को बनाते हो। 30 से 45 या 35 से 45 बोलते हैं, 30 से 45 नियरेस्ट वैल्यू थी तो उसको लगा दिया है ना। तो भैया कहाँ से क्वेश्चन बनेगा सर, या तो ह्यूमिडिटी से, या तो मॉइस्चर कंटेंट से, या तो ब्लूम स्ट्रेंथ से, या तो विस्कोसिटी से, या टेम्परेचर, या आपके स्टोरेज कंडीशन। यही तो पांच छह पैरामीटर है भैया, छह पैरामीटर है, छह पैरामीटर मुझे तो नहीं लगता आप याद नहीं कर पाओगे और समझ नहीं पाओगे। तो भैया इसको अगर अच्छे से कर डाला तो यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन तैयार है, पक्का है। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। अगर हम बात करते हैं सर ExitExam में सिलेबस क्या आ रहा है, सभी को पता है आठ सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे, आठों सब्जेक्ट का एक सिंगल पेपर होगा ExitExam में, साढ़े तीन घंटे की टाइमिंग होगी, MCQ बेस्ड क्वेश्चन होने वाले हैं, इंग्लिश लैंग्वेज में आपका एग्जाम होगा और 50% आपका पासिंग मार्क होगा। मतलब 100 नंबर का अगर पेपर आएगा तो 50 या 50 से ज़्यादा नंबर पे आप लाओगे तो ExitExam निकलेगा, नहीं तो फेल हो जाओगे, अगला अटेम्प्ट देने पड़ेगा। अब सर सब्जेक्ट की बात कर लें तो सुटिक्स आ रहा है, फर्स्ट ईयर का है, कोग्नो कोलोजी सेकेंड ईयर का है, cognosy first year, chemistry first year, फिर इधर के लॉ एंड एथिक्स, बायोकेमिस्ट्री और हॉस्पिटल क्लिनिकल फार्मेसी और डीएसबीएम, ये सब सेकेंड ईयर के हैं। तो सर ये आठों सब्जेक्ट आ रहे हैं। अब यहाँ पे कहोगे सर डीएसबीएम बोले तो ड्रग स्टोर बिजनेस मैनेजमेंट, ये वाला सब्जेक्ट तो आपने पढ़ा नहीं अपने सिलेबस में, लेकिन पीसीआई ने बोला है अपने सर्कुलर में कि यहाँ से भी क्वेश्चन आएंगे, भले चार पांच क्वेश्चन आएंगे तो आएंगे। तो इन सभी आठों सब्जेक्ट को हम अपने GDC CLASSES APP पे पढ़ा रहे हैं। इसका सारा नोट्स मिलेगा, बुक्स मिलेगी, आपको वीडियो लेक्चर मिलेगा, लाइव क्लास मिलेगी। कहाँ मिलेगी भैया? यहाँ पे मिलेगी, ExitExam के क्रैश कोर्स में। सिंपली GDC CLASSES APP में जाना, वहाँ पे ये टाइप कर देना, ये क्रैश कोर्स आ जाएगा, या इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, पहले जान लो क्या क्या मिलेगा। सर पूरा जो आठ सब्जेक्ट आ रहा है ना, सुटिक्सकोलॉजी, कोग्नोसी, केमिस्ट्री, सब कुछ, वो कंप्लीट सिलेबस का आपको लाइव क्लास मिलेगा। अब सर ये जो पूरा सिलेबस है ना, सभी फैकल्टी के द्वारा पढ़ाया जाएगा। अगर कोई लाइव क्लास छूट जा रही है तो उसकी रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल रहेगी। पूरे कंप्लीट सिलेबस का आपको ऑलरेडी रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। तो आपको कोई भी सब्जेक्ट का कोई भी टॉपिक पढ़ना है, जाके रिकॉर्डिंग्स पे देख लो, उसके फिर आपके क्वेश्चन टेस्ट सीरीज से देख लो, टेस्ट सीरीज से क्वेश्चन दे लो, उसका एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा, पूरी नोट्स भी मिल जाएगी, पूरा कंप्लीट आपको बुक भी घर पे डिलीवरी हो जाएगी फ्री में इसी कोर्स के अंतर्गत। वन ट्रिपल नाइन का है, पाँच सौ का कोड लगा देना आप लोग। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाले दे रहा हूँ, उसको जाके विजिट कर लेना, वहां से ये कोर्स परचेज कर लोगे। और ये कोर्स में आपको ExitExam का सारा कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा, सारे क्वेश्चन भी क्लियर होंगे, mcq भी प्रैक्टिस होगी। एग्जिट ही नहीं, आने वाले जितने भी फार्मासिस्ट के एग्जाम वगैरह है ना, वहां पे भी ये बहुत ही हेल्प करेगा सारा कॉन्सेप्ट। तो इसको आप डिस्क्रिप्शन से जाके विजिट कर सकते हो। फिर अगर हम बात करते हैं श्योर शॉट, डेली आपका रोज ग्यारह बजे, एक बजे, तीन बजे, पाँच बजे आपके लाइव क्वेश्चन विथ एक्सप्लेनेशन चलते हैं। कहाँ पे चलते हैं? इसी वाले जो कोर्स बताया उसी में चलते हैं। और रात के नौ बजे इसी जो यूट्यूब पे आप वीडियो देख रहे हो, यहीं पे आपका कंप्लीट चलता है, क्या आपका जो कह सकते हो सेशन चलता है, तो वहां पे देख लो, लगभग पंद्रह हजार से ज़्यादा mcq कराए जा रहे हैं। तो ये भी हेल्पफुल होगा, ये सब इसी कोर्स में मिलेगा। इस कोर्स में जाना, विजिट करना डिस्क्रिप्शन से, तो काम हो जाएगा। साथ ही साथ ExitExam की तैयारी कर रहे हो तो और उसमें बुक चाहिए तो भैया D pharmacy exit exam at your finger tips नाम से बुक लॉन्च हो चुकी है। एक आपकी थ्योरी बुक होने वाली है और एक ऑब्जेक्टिव mcq की बुक होने वाली है। क्या खासियत है भैया? हार्ड बाइंडिंग बुक है, कलर्ड बुक है। ExitExam का कंप्लीट पूरा सिलेबस आठों सब्जेक्ट का कंप्लीट आपका चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज आपकी टेबल फॉर्म में, चार्ट फॉर्म में, न्यूमोनिक्स फॉर्म में, इजी टू अंडरस्टैंड ये नोट्स आपको मिलेगी। ये नोट्स आप पढ़ो, उधर थ्योरी पढ़ा एक टॉपिक का, उस पर्टिकुलर टॉपिक का एमसीक्यू सॉल्व किया, थ्योरी पढ़ा एमसीक्यू सॉल्व किया, थ्योरी पढ़ा एमसीक्यू सॉल्व किया, ऐसे कर करके सारा सब्जेक्ट का थ्योरी और सारा सब्जेक्ट का एमसीक्यू सॉल्व करोगे तो ExitExam की तैयारी आपकी होगी कि नहीं होगी? क्या इससे बाहर कहीं क्वेश्चन आएगा? नहीं आएगा। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, या GDC CLASSES APP पे जाओगे, 500-400 की बुक है, बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मंगा लेना। जिसको भी चाहिए उनको ये वीडियो भेज देना, उनको बोल देना कि वो मंगा ले, डिस्क्रिप्शन से लिंक है, आपके घर पे डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है। और रही बात, इसी चैनल पे चले जाना, जो प्लेलिस्ट सेक्शन है जिस पे आप वीडियो देख रहे हो ना GDC eTutor, सबसे पहली बात तो आप सब्सक्राइब कर लो, आपके लिए बहुत हेल्प करेगा ये चैनल। प्लेलिस्ट में जाओगे तो इंपॉर्टेंट टॉपिक की प्लेलिस्ट मिशन ExitExam करके थंबनेल दिख जाएगा, श्योर शॉट का प्लेलिस्ट है, ExitExam का प्लेलिस्ट है, अलग-अलग सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट है, मॉडल पेपर की प्लेलिस्ट है। आप अगर डी फार्मेसी के हो तो आपके लिए ये चैनल वरदान साबित होगा, इस चैनल पे विजिट कर लो, हो जाओ। बाकी ये बुक का लिंक और ये जो कोर्स है ना, इन सभी कोर्स का लिंक मैंने कहाँ डाला है, डिस्क्रिप्शन में डाला है, तो जाते जाते डिस्क्रिप्शन को विजिट करो। वीडियो अच्छा लगा हो, टॉपिक समझ में आया हो तो लाइक से सब्सक्राइब भी जरूर करो। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और सारी प्लेलिस्ट को विजिट कर लीजिएगा। Thank you so much, all the very best.